आप सारे दिन दिन भर सदन में इस मुद्दे पे चर्चा होना चाहिए, क्योंकि एक छोटी मामला तो नहीं है और हिंदुस्तान के इतिहास के बारे में सिर्फ अमित शाह जी रूबरू नहीं है, और भी तो कोई हो होंगे। तो सबसे अच्छा होगा कि हिंदुस्तान के आम लोगों को भी पता चलेगी, दिन भर इस मुद्दे पे सदन में चर्चा हो। नंबर वन। नंबर टू, मान लीजिए नेहरू ने गलती की, जैसे कि अमित शाह जी ने और सारे बीजेपी पार्टी ने दशकों से शिकायत दर्ज करते रहे, यही है ना बात। तो मुझे कहने का मतलब सदन के अंदर 2019 साल में जब 370 को खारिज किए गए थे, उस समय अमित शाह जी ने PoK, सियाचिन सब कश्मीर का हिस्सा है, वो हिस्सा वापस लाएंगे ये कहते थे। मोदी जी की 10 साल हो गए, अटल बिहारी वाजपेयी के जमाने में भी 6 साल गुजर चुके हैं। तो उनको मतलब बीजेपी पार्टी को किसने रोका? हिंदुस्तान में तो दो बहादुर है, मोदी जी और अमित शाह जी। तीन दोनों बहादुर को किसने रोका कि भाई PoK तुम अपने कब्जे में लाया करो, कम से कम PoK से एक सेब का एक सेब भी तो लाके दिखाओ कि हां हमने करके दिखाए। और इसके चलते मैं ये भी कहना चाहते हैं, आज PoK की सीने चीर कर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहे हैं। तो ये चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर जब PoK के चीर कर बन रहे हैं, तो मोदी जी अमित शाह भी क्यों म्यू म्यू कर रहे हैं, क्यों चुप्पी साधे हैं? इतना जी सेवन में जाते हो, शंघाई कोऑपरेशन में जाते हो, G twenty, G twenty four, four twenty बहुत कुछ होने वाला है। तो किसने रोका इन लोगों को कि पाकिस्तान और चाइना के बीच PoK की सीना चीर कर जो China economic, China Pakistan economic corridor हो रहे हैं, उसको रोकने के लिए क्यों कोई प्रयास नहीं किया जा रहा है? PoK छीन के तुम लाके दिखाओ कि जो Congress ने नहीं कर पाए वो हम करके दिखाए हैं। एक सेब को कम से कम, एक सेब तो कम से कम लाया करो PoK से। यहां बड़ी बड़ी बहादुरी करते हैं। जब लद्दाख, लद्दाख में अतिक्रमण हो चुके हैं, गलवान की घटना सबको जानकारी है, तो हमारे प्रधानमंत्री क्या कह रहे थे? ना चीन घुसे हैं ना कोई घुसा हुआ है। तो उनको याद दिलाना चाहते हैं, कि अगर दम है, हिम्मत है, ये दोनों बहादुर हमारे देश की, ये हर वक्त बहादुरी की बात करते हैं, ये हम्टी डम्टी दोनों जाके PoK छीन के हमारा कब्जे में लाए, क्योंकि सदन के अंदर ये बात कहे गए थे और 1993 में ऑल पार्टी रेजोल्यूशन भी है इस पे, तो हम तो नहीं रोकते। PoK छीन के लाके दिखाओ। चुनाव 2024 में, चुनाव की पहले PoK छीन के लाओ, सारे हिंदुस्तान की सब वोट तुम्हें मिलेगी।